जानिये ग्रहों के दोश को दूर करने के उपाए हमारे हिंदु धरम में नो ग्रह बताए गए हैं और सभी ग्रहों का अलग-अलग असर होता है कुंडली में जिस ग्रह की सिती अशुब होती है उसके लिए कई उपाए किये जाते है इन उपाए में से एक उपाए है श्री अशुब ग्रहों के मंतर का जाप किया जाए ग्रहों के मंतर जाप से अशुब ग्रह का असर कम हो जाता है जानिये कौन से ग्रह के लिए कौन सा मंतर जाप किया जाएगा मंतर जाप की सामान्य विदी यह है कि जिस ग्रह के लिए मंतर जाप करना चाते हैं उस ग्रह की विवित पूजा करें पूजा में सभी जरूरी सामगरी चड़ाएं इसके लिए आपको किसी ब्राह्मन की मदद भी लेनी पड़ सकती है पूजा में ग्रह संबंदित मंतर का जाप करे मंतर जाप की संख्या कम से कम 108 होनी चाहिए जाप के लिए रुद्राक्ष की माला का उप्योग करना चाहिए सोमवार को करें यह काम तो बनेंगे सभी बीड़े हुए काम सूर्य मंतर ओम सूर्याए नमा सूर्य अध्या देकर इस मंतर के जाप से पद यश, शफलता, तरक्की, सामाजिक प्रतिष्ठा, स्वास्ते, संतान, सुख प्राप्थ हो सकता है इस मंतर को दरिशा से दूर हो सकती है चंदर मंतर ओम सूमाए नमा इस मंतर जाप से मानसिक परेशानिया दूर होती है पेट वे आखों की बिमारियों से रहत मिलती है मंगल मंतर ओम भुमाए नमा इस मंत्र जाप से भूमी, संपत्ति, वे विवाबादा दूरोने के साथ ही सांसारिक सुख भी मिलता है बुद्र मंत्र ओम बुद्धाय नमा यह मंत्र जाप बुद्धी वे धनलाब देता है घर या कारुबार की आर्थिक समस्याव को गटाता है और निर्नेशमता बढ़ाता है गुरू मंत्र ओम ब्रस्पत्य नमा इस मंत्र जाप से सुखत वेवाहिक जीवन आजिवी का वे सोभागय प्राप्त होता है शुक्र मंत्र ओम शुक्रा नमा यह मंत्र जाप वेवाहिक जीवन को खुशहाल बनाता है वेवाहिक जीवन में कलेव अशांती को दूर करता है केतु मंत्र ओम केतवे नमय यह मंत्र जाप हरिष्टे में तनावदूर करने के लिए सुकसांती पदान करता है शनी मंत्र ओम शर शनीचराय नमय ये मंतर तन मंधन से जुड़ी तमाम परेशानिया दूर करता है वैं भाग्यशाली बनाता है राहु मंतर ओम रहा वे नमय यह मंतर जाप मांसिक तनाव विवादों का अंत करता है अध्यात्मिक सुख भी देता है इस तरह की और वास्तुसंबंद जानकारियों के लिए असलास्ता को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जाद से जादा लाइक शेर और कमेंट करें